कि वेल्कम गैलक्सी स्कॉलर्स तो अनदर लेक्चर ऑफ और एक्स्प्लेनेशन टुड़े आपको क्या फाइंड नमबर फाइफ कोशन फोर तक हमें लास्ट तोले लेक्चर में कवर कर लिया था आज हम इस एसाइमेंट को वरी कर देंगे इस मैथ मैथमेटिक्स के तो पहला कोशन यह कहता है कि आपको क्या फाइंड आट करना है जश्ट आपको दो ट्राइंगल एक तरीके से एक वर्टिकली फॉर्म में और एक होईजोंटल फॉर्म में है तो यहां पर आपको पी आर टे किसे स्ट्राइब की है कि ले अब आपको क्या फाइंड आट करना है टी की वेल्टी फाइंड एक दिया हुआ है पर आंगल एक हुटना दिया हुआ है सब्सक्राइब कि यहां पर एक इंटरसेक्टिंग बनेगी तो क्या हो जाएंगे वर्टिकल ऑपोजिट एंगल होगे जितना इसका होगा इस वाले डेग्री का हो इतना इसका भी होगा सब्सक्राइब क्या है कि यहां पर पहली बात तो यह वर्टिकल ऑपोजिट अंगल कि यहां पर प्रॉप्रेटि लगेगी बट मुझे तो पता होन रिविधे कि यह किसा किनत मुझे डिग्री होता है तो एंगल P अगल R प्लस एंगल T इकोर्स टो 180 डिग्री एंगल P आपका 95 डिग्री और एंगल R आपका 40 डिग्री प्लस एंगल D इकोर्स 290 डिग्री आपको यहा भी लिखना चेकर लिखना जरूरी प्रोपर्टी अब 95 प्लस 40 कितना होगा सबसे पहले तो जो मायनर नमबर हो तो उनको बोल जाने ब्रेक करने के 95 प्लस 40 डिगरी तो फाइफ अटा देंगे तो कितना हो जागा 40 ब्लस एक तो 130 130 प्लस 5 135 डिगरी अब हमें अगल टी फाइंड आप करना तो अगल टी वहम क्या बनाएंगे सब्जेक बनाएंगे तो उधर जाने तो एक वेस्ट वन एक डिगरी माइनस 135 डिगरी ओके जो माइनस करें तो कितना बचेगा आपके 45 डिगरी यह आपका 45 डिगरी है अब एंगल सब्सक्राइब से आपके यह वाला जो पार्ट है एंगल टी वह भी क्या हो जाएंगे आपके एक तरीके से सोरी यहां यहां पर कुछ और नाम भी दे सकते हैं तो किसके बराबर हो जाएगा अब क्यों हम्हां क्या फाइंडाट कर पाएंगे इसनी फाइंडाट कर लेंगे चले सो क्यूद एश तो इनकल कि प्लस करेंगे तो यह आपका 45 डिगरी हो गया यह है अब यंगल समपर्फटी फिर से लगाएंगे प्लस करेंगे अब प्लस करने के लिए हम क्या करेंगे यहां पर क्यों को पाइंड आपको कितना है इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा आपके एक पाठ कर दिया तो 80 80 प्लस 40 120 तो एंगल क्यों एक वास्तों 180 डिग्री माइनस आपके हो जाएगा 20 डिग्री और एंगल क्यों पॉस्टी डिग्री आपके यह सॉलुशन ओवर हो गया हम नेक्स्ट देखेंगे पुस्ट्र नमबर सिक्स कि कुसर नमबर सिक्स एक तरगे से रिलेटेबल है आपके सॉल्ट फॉलाइंग जो है जस्ट उसके नीचे उसके साथ है इफ लग में इपनेट करते चाहिए कि'a जैग्वस्ट क्यूंट तो अमने क्रोव करना एक इसके नीचे आपके equation दिया हुआ है उसको एक तरी के साब को relate करना है तो एक स्क्यूब प्लस वाई क्यूब एक स्क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जैड़ क्यूब माइनस 3xyz एक स्क्यूब प्लस था श्या-प्लस फ्याइय स्क्यूब प्लस वाई उसक्यूब स्क्यूब माइनस जैड़ का कौण का स्क्यूब सब्सक्राइब सब्सक्राइब करेंगे जब जिरो कुट करेंगे तो यह होल नंबर क्या हो जाएंगे जिरो हो जाएंगे करेंगे इसके साथ माल्टिफ्लाइब कर जिरो हो जाए को एक्सक्राइब क्लस मार्टिफ्लाइब क्लस ज्डी उसके साथ नंभर दिरेकल के साथ तो Все तो x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz equals to 0 अब इसको उधर ले जाएंगे तो x cube plus y cube plus z cube equals to 3xyz अशर आपका proof हो गया हमने so that कर दिया clear है मेरी बाद यह आपका यहां तक over हो गया नौ solve the following हमें क्या करना है verify करना है कि x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz equals to half of यही वाले में equation पहांगे solve the following first verify तो x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz equals to half x plus y plus z equals to x minus y whole square plus y minus z whole square plus z minus x plus whole square और वहीं से हमें क्या करना है प्रूफ करना है तो बहुत ही simple way में हम जाएंगे first of all हम क्या करेंगे इसको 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 रखेंगे इन पार्ट करेंगे solve करेंगे यह एक अपना एक्वेशन है इसको फॉलो करता है a minus b whole square इसको तो simple आएंगे बिए लिए मिए अपन टो x plus y plus z x square minus 2xy plus y square नहीं आते क्लिए में अभिये देखेंगे हम प्लस में है y square minus 2 y z plus z का square clear है अब यह भी हम देखेंगे plus में z का square minus 2 z x plus x का square यह तो बहुत clear है अब हम bracket को क्या करेंगे तो ओपन करेंगे तो one upon two x plus y plus z अंदर जाएंगे तो एक त्रीक से simple way में आपको हो जाएगे x square minus 2 x y plus y square plus y square minus 2 y z plus z square plus z square minus 2 z x plus x square यहां तो बात क्लियर है इस तरीक हमारे आएंगे नहाँ वाट वाट विल दू जितने सेम पार्ट है में सुटना करेंगे जोड़ेंगे जितने आपके वेगे बाइब हैं तो एक क्यों से बनेगा 1 upon 2 x plus y plus z अब हम जोड़ेंगे तो x square उधर भी लाज्ट में आपके यहां पर भी एक्सक्वार तो कैसे हो जाएगे 2 x square plus 2 y square plus z square yes or no ऐसे हो जाएगा आपके अब हम इसको अलग अलग लिख देंगे तो कैसे होगा यह माइनस 2 xy माइनस 2 yz माइनस 2 z x अब इन सब में से common क्या निकल रहा है पहले बात तो यह वाले पार्ट जो है तो यहां से भी क्या सब में से पहले तो common 2 निकल रहा है तो 1 upon 2 x plus y plus z common हमने निकाल दिया 2 को तो x square plus y square plus z square और माइनस xy minus yz minus z x ऐसा कुछ विए आएगा तो 2 को हमने common निकल निकला है तो यहां से 2 क्या हो जाएगा कट हो जाएगा बाचे कहें कि एक्स plus y plus z अभी हमें solution करना बाकि x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus z x तो यहां तो अभी अपने solution वह हम अभी इसको solve भी करेंगे तो इसको रफ कर देता हूं because then after we will get proper place for us all in this time okay x plus y plus z x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus z x तो इसको आपना simple x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus zx तो y को से साथ multiply x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus zx फिर से अब इसके अंदर हम z से multiply करेंगे it is quite lengthy x square plus y square plus z square minus xy minus yz minus zx क्लियर है हम multiply करेंगे x cube plus y square x plus zx z square x minus x square y minus x yz minus zx square this is a multiply करेंगे xy square plus y cube okay next plus zy square minus xy square minus xy square minus y square z minus xy z x square x किस तरीके से होगा तो ज्यूब आपकर आपकर करेंगे अब तो पार्ट आपकर करेंगे इस तरीके से होगा तो आपकर आपकर पक्राइब हम एक क्यूब वाले पार्ट को साथ में तो एक स्क्यूब प्लस वाई क्यूब स्लर्स जैड यह क्लिए अब ध्यान देना अब जितने आपके यह वाले फॉर्म है एकस वाई स्क्वेर जैड वाले इसको हम बेले कट करेंगे ओके आवे जर्ट स्क्वेर हैं आपकी आहिए और ओर फॉर्च वाले पाट की सजबा अबिख्राइगा यहां ओ तो जो चपार एकस को हम घूWAँ क्रूनिंगे फॉर्स और वी विबांं है देट फिंग होजडेक्स स्क्वेर तो जड़ेक्स स्क्वेर प्लस में हम आगा क्या जगा माइनस में तो कट है क्लियर है यह के अफ्रकत करेंगे यहां पर इस फर्ट करेंगे यह पर ऑप है यह यदि लास्ट अपका इधर भी कट होंगे लेक्स तुम यह आपके और आपका एक जश्ट यहाँ पर आएंगे वो कट हो जाएंगे जीस थिंग बरोबर बरोबर अब बचा क्या है माइनस एक स्क्वेर वाई माइनस एक्स वाई जेड यह भी आपके बचे है माइनस एक बार बचा है दो बार बचा है तीन बार बचा है तो माइनस थ्री एक्स वाई जेड अब जो भी बचा होगो सब क्या हो जाएंगे cancel हो जाएंगे, because कहीं न कहीं, आपके क्या बचे होंगे? माइनस में बचे होंगे, plus में है, minus में है, zx square, आपके इधर cut, इधर cut, इधर cut, तो in directly सब आपके क्या हो जाएंगे? cut ही हो जाएंगे, तो last minute में क्या मिलेगा? यहीं मिलेगा x3 plus y3 minus 3xy equals to 0 कर दिया कर दिया कर दिया नाव हम question number second को solve करेंगे find three different irrational नंबर between the rational number this आपको तेन नंबर find out करना इन दो नंबर के बींच में पहला first आपको दिया 5 upon 7 and 9 upon 11 तो सबसे पहले तो इनका दिनोमिनेटों को चापर लगाव equal कर दो विकास सेल सेम क्या बनेगा इन ओना और 77 यहीं बनेगा 77 5 upon 777 कितने जा रहेगा तो 11 जाना इंटिप्लाइड जाएगा थे इन फिट्टी ना इन अपन 11 77 करना है तो कितने से मुल्टिप्लाइड करेंगे 7 से मुल्टिप्लाइड करेंगे 63 हो जाएगा तो 63 अपन 77 अब इसके विश्म बहुत सारी रेशनल नमबर शुक्ते 56 upon 77 57 upon 77 58 upon 70 जाना बहुत सारी और गिनात होते हैं 77 आपका ओवर हो गया यहां तक बहुत सिफाइड फॉलाइग नमबर एज़े रेशनल और इर्रेशनल नमबर हैं तो फ़र्स्ट अफल इस अपनितर रूट रूट 25 यह सब क्या है आपके एश्नल नमबर हैं विकौस यह कौन से फॉर्म में हैं आपके रूट के पॉर्म मे जो आपका 0.3 796 वो रेशनल नंबर के फॉर में आ सकता है 0.3796 बिकॉस दिवाइड में तो एक दो तीम चार जी रोने के जाहें इसको पी बाइट के फॉर में हम दिखा ज़्याद भी आनके रेशनल नंबर है आपके 6 आपके C और E भी क्या है आपके रेशनल नंबर ही है आपना अस्याइमेंट ओवर थांक यू